नमस्कार, NewsClickin के Daily Round-up में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य खबरों पर। यूपी गोरखपुर में लूटपाट की बड़ी वारदात, बेहतर कानून व्यवस्था का दावा फुस। बिहार चुनाव, तेजस्वी के नेतृत्व वाले Mahagathbandhan की 20 सीटों पर फिर से मतगणना की मांग। नीतीश 3.0, असुरक्षा और चिंता के साय में निकलेगा समय। कोरोना अपडेट, देश में पिछले 24 घंटों में चवालीस हजार आठ सौ उन्यासी नए मामले, कुल मामले सतासी लाख के पार। उत्तर प्रदेश सरकार और प्रशासन द्वारा बेहतर कानून व्यवस्था के दावे की लगातार फजीहत हो रही है। अपराधी बेखौफ एक के बाद एक वारदात को अंजाम देकर आसानी से फरार हो जा रहे हैं। ताजा मामला मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के गृह जनपद गोरखपुर का है। यहाँ ईंट भट्टे पर मजदूरों को बंधक बनाकर लूटपाट का मामला सामने आया है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि घटना के दौरान बदमाशों ने मजदूर परिवारों की महिलाओं से छेड़छाड़ और दुष्कर्म की भी कोशिश की है। घटना गोरखपुर के गगहा इलाके के एक गांव की है। यहां मंगलवार 10 नवंबर की रात लगभग 12 से 1 के बजे के बीच हथियारों से लैस करीब दर्जन भर डकैतों ने रामकृपाल ईंट भट्टे पर हमला बोल दिया। डकैतों ने वहां काम करने वाले मजदूरों को एक झोपड़ी में बंधक बना दिया और फिर बाद में लूटपाट की वारदात को अंजाम दिया। डकैतों पर महिलाओं और अन्य किशोरियों से अश्लील हरकत करने के साथ ही दुष्कर्म की भी कोशिश करने का आरोप लगा है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक भट्टे पर झारखंड से मजदूर आकर अपने परिवार के साथ रहते हैं और यहाँ ईंट बनाने का काम करते हैं। रामकृपाल के विजय ब्रिक्सफील्ड नाम के भट्टे पर भी करीब 31 लोग झोपड़ी डालकर रहते हैं और वहीं पर काम करते हैं। इस घटना में डकैतों ने मजदूरों के छिहत्तर हजार तीन सौ रुपए, 9 मोबाइल व गहने लूटकर फरार हो गए। इस मामले में एसपी साउथ विपुल श्रीवास्तव का कहना है कि पुलिस ने ईंट भट्टा मालिक की तहरीर पर डकैती, दुष्कर्म, छेड़खानी और पॉक्सो एक्ट की धाराओं में केस दर्ज कर छानबीन की शुरू, शुरुआत कर दी है। बदमाशों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस की 3 टीमें लगाई गई हैं। एसपी साउथ ने मीडिया को बताया कि मेडिकल में महिलाओं या बच्चियों से रेप की पुष्टि नहीं हुई है, बल्कि छेड़खानी की बात सामने आई है। केस दर्ज कर बदमाशों की गिरफ्तारी की कोशिश की जा रही है। जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा कर दिया जाएगा। बिहार विधानसभा चुनाव में Mahagathbandhan की करीबी मुकाबले में हार के 2 दिन बाद राजद नेता Tejashwi Yadav ने गुरुवार को 20 सीटों पर फिर से मतगणना कराने की मांग की है। तेजस्वी ने पूछा कि रिटर्निंग ऑफिसरों ने सैकड़ों की संख्या में पोस्टल बैलेट को क्यों रद्द किए। उन्होंने कहा, हम कम से कम 20 सीटों पर फिर से मतगणना की मांग करते हैं। चुनाव नतीजे के बाद अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजद नेता ने डाक मतपत्रों के अस्तित्व पर सवाल उठाते हुए पूछा कि अगर इन मतपत्रों को रद्द ही किया जाना था तो फिर उनका इस्तेमाल ही क्यों किया जा रहा था।
पिछले दो दिनों में राजद नेताओं ने मुख्यमंत्री कार्यालय पर मतदान प्रक्रिया में शामिल होने का आरोप लगाया है। उन्होंने आरोप लगाया है कि सीएमओ ने पूरे बिहार के जिला अधिकारियों को डाक मतपत्रों में हेरफेर करने और Mahagathbandhan खास तौर पर राजद उम्मीदवारों को हराने का निर्देश दिया था। राजद के विधायकों ने गुरुवार को राजद विधायक दल के नेता के रूप में Tejashwi Yadav का चुनाव किया, जिसके बाद सभी सहयोगी दलों, राजद, कांग्रेस और वाम दलों की एक संयुक्त बैठक हुई, जिसे तेजस्वी ने खुद संबोधित किया। उन्होंने कहा, जनादेश Mahagathbandhan के पक्ष में था। यह जनादेश बदलाव के लिए था। हालांकि एनडीए इस प्रक्रिया में हेरफेर करने में कामयाब रहा। अब वह सरकार बनाएगा। नीतीश कुमार में नैतिकता बिल्कुल भी नहीं बची है। अगर थोड़ी भी नैतिकता बची है तो उन्हें ये कुर्सी छोड़ देनी चाहिए। Tejashwi Yadav ने बिहार की राजनीति में एक हलचल पैदा की। नीतीश के खिलाफ गुस्सा भी साफ नजर आ रहा है। कैसा होगा नीतीश का यह टर्म, बात रख रहे हैं अतुल ठाकुर। आइए देखते हैं।
मेरे हिसाब से ये नीतीश 3.0 की स्टार्ट होगी जो अब होने वाला है। एक नीतीश वो थे जो एक आइडियोलॉजिकल शेप में थे, बहुत ही मतलब प्रभावित करते थे लोगों को, बहुत ही आदरणीय थे बिहार में, बहुत रिस्पेक्ट था उनका, अभी भी है रिस्पेक्ट। एक उसके बाद उनकी इनिंग हुई, एक डिस्कम्फर्ट फील हुआ होगा या हो सकता है कुछ और भी कंपल्सन्स होंगे जो कि पब्लिक डोमेन में नहीं है। 2017 में वो आरजेडी मतलब Mahagathbandhan को बीच में छोड़ते हुए बीजेपी से रीअलाइन हुए। उनके साथ ये दिक्कत कभी नहीं रही है बीजेपी के साथ अलाइन होना, क्योंकि जॉर्ज फर्नांडिस मतलब एनडीए के कन्वेनर रहे थे उस टाइम में, और आडवाणी जी को क्या सपोर्ट मिला है जॉर्ज फर्नांडिस से और एल के आडवाणी जी से, ये हम सभी को पता है। नहीं तो नाइन्टीज में जो लालू यादव के शासन काल में जो संघर्ष था उसमें नीतीश जी कहीं से विपक्ष में नहीं बैठा करते थे। उस टाइम सुशील मोदी जी थे और बहुत सारे नेता, यशवंत सिन्हा जी थे उससे पहले। तो एक आश्चर्यजनक बात है कि ये मेंटल उनको क्यों, ये क्यों दिया गया उनको ये प्रभार कि आप लालू यादव जी को मतलब रिप्लेस कीजिए। और सो कॉल्ड मतलब जो गवर्नेंस का ये था स्टेचर बहुत पुअर था उन दिनों में। तो मतलब नीतीश कुमार एक अकोमोडेटिव पॉलिटिशियन रहे हमेशा से। ये मैंने अभी हिंदू में या इसमें फर्स्ट पोस्ट में जो मैंने लिखा था कि ये इलेक्शन पूरी तरह से नीतीश कुमार के लिए था, उनके विरुद्ध था ये, और वो चार फ्रंट पे फाइट कर रहे थे। पहला फ्रंट उनका था जो उनके एलाई थे बीजेपी, उनसे था क्योंकि बीजेपी डिनायल मोड में थी एलजेपी को लेके। सेकेंड फाइट उनका एलजेपी से था जो सबसे क्लोज फाइट था। थर्ड फाइट उनका अपोजिशन से था। फोर्थ फाइट उनके बिहार के एस्पिरेशनल जो जनता है, स्पेशली यूथ, उनसे था। Tejashwi Yadav का जो मैनिफेस्टो था बहुत ही प्रोग्रेसिव था, जिसे बहुत काफी प्रशंसा भी मिली है। साढ़े चार लाख नौकरी की उन्होंने मतलब विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स उन्होंने कहा था कि मैं बनते हुए करूंगा, बाकी साढ़े पांच लाख एम्प्लॉयमेंट के लिए मैं अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करूंगा गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर में, फॉर्मल फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट।
उन्होंने कंपेल किया एनडीए को कि 19 लाख के स्वरोजगार के मुद्दे को लाए उसमें। नीतीश जी नीतीश जी इस इलेक्शन में एजेंडा से नहीं लड़ रहे थे, वो वो बस फेस वैल्यू को लेकर लड़ रहे थे। वो लास्ट में आपने देखा होगा पूर्णिया में उन्होंने कहा कि कि ये मेरा लास्ट इलेक्शन है, मैं रिटायर होना चाहता हूँ। 95 में भी उन्होंने जब समता पार्टी बनाया था तो उन्होंने कहा कि मैं बिहार में रहूंगा, जब उनको सात सीट आया था पूरे बिहार में, और खुद जीते थे उस टाइम एमएलए, उस टाइम इलेक्शन लड़ा करते थे, अब तो इलेक्शन लड़ते नहीं है नीतीश जी। तो और उन्होंने कहा इसके बाद, लेकिन तुरंत वो लोकसभा चले गए, इसके बाद फिर कुछ दिनों के बाद मंत्री बन गए एनडीए गवर्नमेंट में। उनका एक कह, एक कहना रहा है हमेशा कि वो बीजेपी अलग थी, जो बीजेपी वाजपेयी के दौरान थी। उनको बड़ा ही परहेज था। 2010 में जब अपनी पंजाब में एक रैली हुई थी तो नरेंद्र मोदी जी के साथ स्टेज शेयर करे तो वहां पे कुछ हुआ, फिर मतभेद आए, बहुत सी चीजें रिपोर्ट्स भी सामने में आए। उनका कहना था कि मैं बीजेपी के साथ जीवन में नहीं मिलूंगा। तो उनके कहने का ये कि मैं रिटायर हो रहा हूँ, बिहार के लोगों पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, बाहर के लोगों पे भी नहीं पड़ा जो उनको जानते हैं ठीक से। तो अभी के टाइम वो एक क्रॉस रोड पे हैं और उनका भविष्य बहुत ही सुनहरा है दोनों तर, दोनों तरहों से, क्योंकि उन्हें कोई एतराज नहीं है कि नए बीजेपी के साथ जाने में। दूसरा, उनके पास एक बहुत ही ऑप्शन, अच्छा ऑप्शन है कि वो Mahagathbandhan को फिर से स्ट्रॉन्ग करे या एक अल्टरनेटिव पॉलिटिक्स को मतलब फिर से एक शेप दे, क्योंकि बयालीस तैतालीस एमएलए को लेके चीफ मिनिस्टर बना बिहार जैसे स्टेट में फिजिबल नहीं है।
एक मिनट, एक मिनट,
जी,
वो अपने दल के जो विधायक हैं मंत्री पद चाहेंगे, इसमें बार्गेनिंग होगा। और बात है ना, सब लोग कह रहे हैं कि देखिए नीतीश के साथ अभी ठीक है वो कुछ भी कर सकते हैं, मगर क्या सचमुच नीतीश जी एक राष्ट्रीय नेशनल लेवल में राजनेता जो एक समय लोग सोच रहे थे वो चाह रहे बनना, वो नहीं बनेंगे, अभी सिर्फ बिहार में ही रहेंगे।
जी,
और बहुत लोग का कहना है आज नहीं, छह महीना के बाद, एक साल के बाद, डेढ़ साल के बाद क्या हो सकता है हमें भी मालूम नहीं है। जैसे हम आपको बता रहे थे सुहास पालशीकर जी जो राजनीति वैज्ञानिक है, उनका कहना है कि सचमुच बिहार का राजनीति में जो अस्थिरता पहले था वो शायद वापस भी आ सकते हैं। आप इस तरह से क्या भविष्यवाणी करने के लिए तैयार हैं? नहीं, आप सोच रहे हैं कि ये जो नीतीश पॉइंट, नीतीश नंबर थ्री, नीतीश जीरो पॉइंट थ्री, एक स्थायी सरकार पांच साल के लिए चलेगा, कोई ज्यादा इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा?
ये तो मुश्किल है पांच साल चलना, क्योंकि अभी से ही बीजेपी के भीतर से जो मतलब फूट पड़ चुकी है, जो बहुत सारे लोग वोकल हो रहे हैं, अभी वो नहीं आएंगे खुल के सामने में, क्योंकि फेस वैल्यू का मामला है ये।
नीतीश जी का फेस वैल्यू अभी भी है, बाहर में भी है, लोग अभी भी उनको, उनका जो पहला पाँच साल था बहुत ही अच्छा था बिहार में, कोई इस पे, इसको डिनाई नहीं कर सकता है। 2005 से 10 उन्होंने अच्छा किया। जब से सबसे जो उनका नोटिसेबल काम था वो सेंट्रल एड जो मिला, जो सेंट्रल से असिस्टेंस मिला, उसको उन्होंने खर्च किया बिहार में। और इंफ्रास्ट्रक्चर, लॉ एंड ऑर्डर, और एक चीज में मैं उनको क्रेडिट देना चाहूंगा एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म करने के लिए, ये उनका काम अच्छा रहा। प्रोहिबिशन किया उन्होंने, गलत तरीके से किया, जो स्मगलिंग को और ज्यादा प्रमोट कर रहा है वहां पे। लेकिन वीमेन, वीमेन एम्पावरमेंट का जो वो बार बार उठाते
हाँ जी, हाँ जी, आप, आप, आप पंचायत में पचास फीसदी जो आरक्षण है महिलाओं के लिए नीतीश जी ने शुरू किया बिहार में।
जी जी
आप ये भी भूलिए मत, बेटी के लिए सिर्फ शिक्षा नहीं, साइकिल भी मिला।
बिल्कुल,
और, और बार बार वही, वही सुशासन के बात आप बार बार तो कर रहे हैं, इसमें तो कोई दो ही राय, दो राय नहीं है।
साइकिल योजना
फिर भी वही वापस आपने जैसे कहा, ये सिर्फ सत्ता विरोधी एंटी इनकम्बेंसी नहीं है।
जी।
क्यों लोग इतने नाराज थे नीतीश जी के ऊपर पंद्रह साल राज करने?
नाराज, नाराज इस जी नाराज इसलिए है कि नीतीश जी, कि नीतीश जी बेसिक्स को समझते हैं। जब डेवलपमेंट की बात आती है तो सुशासन मतलब इन कंपैरिजन, और उनका कंपैरिजन बेंचमार्क बहुत पुराना है जो कि आउटडेटेड है, पूरा ऑब्सोलीट है। वो कंपैरिजन अपने टेन्योर से, फर्स्ट अपने फर्स्ट टेन्योर से देखें कैसे उनमें ग्रेजुअल डिक्लाइन आया उनके परफॉर्मेंस में। दूसरी दिक्कत रही उनकी, एक ग्रैंड विजन नहीं था उनको, कोई इकोनॉमिक प्लानिंग उन्होंने नहीं किया स्टेट के लिए। जो की सेक्टर्स थे वो मतलब agri food processing, dairy, horticulture, tourism, health care, education, इन सब चीजों में बहुत बड़ा स्कोप था बिहार जो उन्होंने नहीं किया। ब्रेन ड्रेन हो रहा है, रेवेन्यू ड्रेन हो रहा है, वहां से लोग पलायन कर रहे हैं अभी भी इस, इस पेंडेमिक के टाइम में भी। तो नीतीश को लेकर वाइड, वाइड स्प्रेड एंगर इसलिए था कि क्यों, क्यों, क्योंकि वो ग्रैंड विजन मिसिंग था लोगों के नजर में, और उनके उन और जो एक, एक, एक मतलब रेमिटेंस ड्रिवन इकोनॉमी हो गई है बिहार की, दो तरह के, एक तो जो इलीट क्लास है वो तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो किसी मोड में हो, लेकिन जो एक मतलब बड़ा पॉपुलेशन एक सेगमेंट है, वो उनकी इकोनॉमी पूरी तरह से मनी ऑर्डर ड्रिवन है। वो उस सेक्शन का एंगर था इनको लेके, नीतीश को लेके। और जो इलीट्स हैं उन, उनको ये प्रॉब्लम थी कि इंडस्ट्रियलाइजेशन का रेट बिल्कुल ही बिहार में नहीं बढ़ा है। आप ग्रो, आप पूरा डेटा उठा के देखें तो प्राइमरी सेक्टर का डेटा इनका बढ़ा है, या सर्विस, सर्विस सेक्टर में, में मतलब ग्रोथ हुआ है बिहार में। सर्विस सेक्टर में भी बहुत, बहुत मतलब जैसे बैंकिंग, इंश्योरेंस, इन सब चीजों में। और जो भी इन्होंने जॉब्स क्रिएट किए वो कॉन्ट्रेक्चुअल नेचर के हैं, लोग खुश नहीं है उससे। और तेजस्वी का जो मतलब ये था, मतलब जो महा अपोजिशन का जो एजेंडा था वो क्लियरली था कि कॉन्ट्रेक्चुअल कल्चर हम एंड करेंगे। सो, मतलब उनका डायरेक्ट अप्रोच था, जहां जो लोग चाहते थे वो उनके एजेंडा का पार्ट था, जो एक टच था उनमें, जो ग्राउंड टच था उनमें। तो नीतीश कुमार से एंग्री होने का मौका अपोजिशन ने भी दिया, नीतीश जी का अपने तरफ से भी कोई कोशिश नहीं की गई कि वो डिफेंड करे। वो बार बार साइकिल बोल रहे थे, बोल रहे थे कि राइफल की जगह पे साइकिल आया बिहार में। उनको उनको ये बताना चाहिए था कि साइकिल चलना साइकिल से बड़ी बात, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर से जुड़ी हुई थी, लोग लोग पीसफुल थे और काम कर रहे थे, स्कूल जा रहे थे, कॉलेज जा रहे थे। वो ठीक से मार्केट नहीं कर पाए अपने आप को। बीजेपी ने अच्छी मार्केटिंग की, कंपेरेटिव एडवांटेज उनको मिला। आज नीतीश जी सेकंड फिडल बन गए हैं बिहार में।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 13 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के चौवालीस हजार आठ सौ उन्यासी नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में पाँच सौ सैंतालीस मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित उनचास हजार उन्यासी मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में चार हजार सात सौ सैंतालीस मामले कम हुए हैं। देश भर में अब कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर सतासी लाख अट्ठाईस हजार सात सौ पंचानवे हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख अट्ठाईस हजार छह सौ अड़सठ मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट में आज शून्य दशमलव शून्य आठ की फीसदी की बढ़ोतरी के साथ रिकवरी रेट बढ़कर बानवे दशमलव नौ सात फीसदी हो गया है, यानी अब तक कुल मरीजों में से इक्यासी लाख पंद्रह हजार पाँच सौ अस्सी मरीजों को ठीक भी किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या घटकर पाँच दशमलव पाँच पाँच फीसदी यानी चार लाख चौरासी हजार पाँच सौ सैंतालीस हो गई है। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक बारह करोड़ इकतीस लाख एक हजार सात सौ उनतालीस सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से ग्यारह लाख उनतालीस हजार दो सौ तीस सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClickin के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। NewsClickin देखने के लिए शुक्रिया।